नमस्कार दोस्तों, असस्मेंट येर 2021-22 के लिए ITR 1, ITR 2, ITR 4 ओनलाइन फाइल होना शुरू हो चुके हैं। अब ये जो ITR 1 यहाँ पर आप फाइल करते हैं, अगर आप इसे ओनलाइन सीधे इंकम टेक्स डिपार्टमेंट के साइट पर जाकर के फाइल करना चाहें, तो आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है, ये स्टेप बाइ स्टेप आपको कैसे ओनलाइन ITR फाइल करनी हैं, उसी विशे पर आज की ये वीडियो आपके समख्ष प्रस्तुत हैं। तो दोस्तों, आपको सबसे पहला काम करना है, इंकमटेक्स.gov.in पर लॉग इन करेंगे, जब आप इस साइट पर जाएंगे तो आपको लॉग इन का उप्चन आएगा, मैं इमान लेता हूं कि आपका अल्रड़ी एक लॉग इन क्रियेटर है, लॉग इन क्या है, आपका प आपको डैशबोर्ड दिखाएगा, वहाँ डैशबोर्ड से दोस्तों रिटर्न बरने की कारिवाई हम शुरू करेंगे, यहाँ पर अब मैं मान लेता हूं कि आपने लॉग इन कर लिया, लॉग इन करने के बाद में अलग-लग ऑप्शन आपको दिखेंगे, डैशबोर्ड e-filing, authorized partners, etc. आपको e-filing पर जाना है अगर आप return भरना चाहते हैं तो यहाँ पर income tax returns पर आप income tax return, income tax forms दो option है, जब आप income tax return पर click करेंगे, तो आपको option आएगा file income tax return, यहाँ पर जब आप file income tax returns पर click करेंगे, इसके बाद, अब आपके पास में option आएगा, income tax return, income tax return, कौन से assessment year के लिए, तो नाचुली अभी option ही assessment year 2021 है, तो आपने assessment year 2021 सेलेक्ट किया, वहाँ पर क्योंकि ITR 1 जो लोग file कर रहे हैं दोस्तों, वो 44 AB में tax audit की जदमें नहीं आते, तो आपको यह particular चीज में यहाँ पर और यहाँ पर कु proceed करना है, जब आप आगे proceed करेंगे, तो system आपको बूलेगा, you need to select a mode of filing to proceed, आप किस mode से ITR भरना चाहते हैं, दो option हैं सा, online, offline, offline, आप अलग से return बना करके रखना चाहते हैं, बाद में जब आपको फुरसत होगी, आप upload कर देंगे, या आप online ही, और देखिए आप यहाँ पर जो भी mood आप select करेंगे, अगर आप online select करते हैं, तो आपको यहाँ पर proceed के button पर click करना है, जब आपने proceed का button दोस्तों click किया, तो उसके बाद में आपको यहाँ पर option देगा, you have saved draft of income tax return pending for submission, यानि आपने already कोई पहले से draft save कर रखा है, तो आप उस पर आगे बढ़ सकते हैं, और अगर ऐसा कोई draft save नहीं है, तो आप वापस से fresh income tax return फाइल करने के और बढ़ेंगे, और यहाँ पर आपको click करना है, start new filing पर, अब मैं मान लेता हूँ कि आपने start new filing पर दोस्तों click किया, अब आपको law कह रहा है, यह form कह रहा है कि select करिए, please select the status applicable to you to proceed further, आप as an individual return भर रहे हैं, as an HOF return भर रहे हैं, या other SSC के रूपे return भर रहे हैं, तो प्राइमा फेसाई मैं यह मानता हूँ कि ITR1 केवल individual SSC के लिए applicable है, तो हमें individual SSC select करके अब आगे बढ़ना है, जब आप आगे बढ़ेंगे दोस्तों, तो आपको अब form select करने के लिए दुबारा पूछेगा, you need to choose an ITR form to proceed, तो जैसा मैंने आपको बोला कि ITR1, ITR2, ITR4, यह तीन pre-filled format के अंदर available होंगे, क्योंकि यहाँ पर मैं ITR1 से related discussion कर रहा हूँ, तो मैं केवल ITR1 पर बात करता हूँ, कि मान लीजिए मैंने select कर लिया ITR1, यह select करने के बाद जब मैं आगे बढ़ूँगा, तो उसके बाद में, अब मुझे आगे पोर्टल बोलता, you need to choose an ITR form to proceed, मैंने ITR1 select किया, इन्होंने यहाँ पर मेरे को criteria दे दिया, के ए फर्म किसके लिए है, for individual being a resident, other than not ordinarily resident, having total income up to Rs. 50,00, having income from salary, one house property, other source interest, etc., and agriculture income up to Rs. 5,000. अगर आप किसी company के director हैं, या आपके पास में unlisted shares hold हैं, या 194N वगेरा में आपका TDS कटा हुआ है, तो ऐसी परिस्थती में आप ITR1 नहीं बढ़ सकते हैं, तो मान लीजे, आप इन सब ineligibility से दूर हैं, आप eligible हैं, तो आप proceed with ITR1 पे click करें, जब आप proceed with ITR1 आगे click करेंगे, तो यहाँ पर जैसा मैंने पहले criteria रखा, कि यह criteria आपको बता देगा, आपको बोलेगा कि साब आपको दो काम करने हैं, validate your return, breakup, pre-filled, जो pre-filled है, data आपको यहाँ पर मिलेगा, आपको इसको validate करना है, दूसरा step आपको confirm करना है, अपने return की summary को, और तीसरा step होगा, आप verify और submit करेंगे अपनी return को, यहाँ पर आपको portal कह रहा है, क्योंकि now let's get started, तो दोस्तों अगर आपने यहाँ पर let's get started पर click किया, क्योंकि I am proceeding for filing ITR1, तो यह कह रहा है कि आप answer दीजिए, please answer the following questions to proceed further, are you filing income tax return for any of the following reason, पहला reason हो सकता है, कि your taxable income is more than basic exemption limit, जैसे आपकी डाइलाग से उपर की total income है, तो आप यहाँ पर click करें, दूसरा option दे रहा है कि आपकी total income तो डाइलाग से उपर नहीं है, पर section 139.1 में एक 7th proviso insert हुआ था, जो 3 में से एक कारण से आपको return बरने के लिए force करता है, you have deposited aggregate of the amount exceeding 1 crore rupees in one current account during the previous year, you have incurred expenditure on an amount or aggregate of the amount exceeding 2 lakh for travel to a foreign country to yourself or any other person, or you have incurred expenditure of an amount or aggregate of amount exceeding rupees 1 lakh on consumption of electricity during the previous year, तीनों में से एक भी option आपको तभी select करना है, जब आप return बरने के लिए otherwise libel नहीं है, यानि आपकी total income below basic exemption limit है, पर आप इन में से किसी एक particular point में आने की वज़े से return बर रहे हैं, और तीसरा आप ना तो below exemption limit के income पर इन तीन रिजन के साथ हैं, नहीं आपके above exemption limit है, पर आप switch से अपनी return बर रहे हैं, तो आप other का option क्लिक करिए और इस प्रकार आप आगे बढ़ेंगे. Once you move forward, तो department आपको यहाँ पर portal एक message दे रहा है, we have pre-filled your return based on the information available with the income tax department, please confirm that the details in each section are correct to proceed, this is very important sir, pre-filled return does not mean that you have to straight away accept what is given in the pre-filled format, it means the format with the pre-filled information is subject to change, आपको लगता है कि सूचना में कुछ change होना है, नेरी income बढ़ रही है उस level से अगट रही है, तो आप वो changes करके आगे बढ़ेंगे. अब बड़े ध्यान से दिखेगा sir, कि जो पहला step था value return, इसके अंदर आपको 5 different procedures में जाना पड़ेगा, पहला आपको personal information देनी है, दूसरा आपको GTI जिसमें salary, house property, other source की income डालनी है, अगर आपके chapter 6 से के deduction हैं उनकी सूचना देनी है, चौथा आपने taxes paid की information देनी है, पांचवा final total tax liability या refund due क्या है, वो यहाँ पर आपको fill up करना है, तो जैसा मैंने शुरू में बोला दोस्तों कि तीन main parts है, पहला होगा validate return, दूसरा होगा confirm your return summary, तीसरा verify and submit, लेकिन इस पहले step valid return में आपको 5 different different categories के अंदर information को या तो confirm करना है, या fill up करना है, अब दोस्तों पहली information की कड़ी, जो पांच बुली थी, उसमें से पहली है personal information, यहाँ एक एक चीच पर आपको step by step लेकर के आएंगे, आपने personal information बरनी है, जब आप ये बर लेंगे, आप GTI की information पे जाएंगे, जब आप ये बर लेंगे system आपको total deduction पे ले जाएगा, इसके बाद आपको text paid की information पे ले जाएगा, और finally total text liability के और आगे बड़ेंगे, अब देखे, सबसे पहले आपका profile, यानि आपकी खुद की सूचना या जानकारी जो department लेना चाहता है, ये चीज़े automatically filled up आएंगी, आपका name, middle name, last name, आपका pen, आपकी date of birth, आधार number, ये सब automatically filled होंगी, आपकी contact details, अगर आप contact details को edit करना चाहें, तो उनका option यहाँ पर है, और मैं मानता हूँ sir कि जो हमारा latest address है, वो address हमारे को यहाँ पर pick करना चाहिए, ठीक है, कई बार लोग सोते हैं कि साब मैं जो पुराना address चल रहा है, वो चलने देता हूँ, चाहे मैं किसी दूसरे address पर भी रह रहा हूँ, तो दीखे, permanent address की information department के पास already है, अगर आप communication address बदलना चाहें, return के point of view, तो मैं उसे गलत नहीं मानता हूँ, अब इसी information में, profile में आप से पूछ रहा है, सर आपका nature of employment क्या है, are you employed with central government, state government, public sector company, are you a pensioner और any other person, से पर एग्जामपल कोई sellerit paid नहीं, उनके पास के वाल other source की income है, तो वो other option select करके आगे बढ़ेंगे, profile के साथ साथ, आपको filing section की information देनी है, क्योंकि 30 सितंबर तक normal without किसी प्रकार की fees दिये में return बढ़ सकता हूँ, और वो मेरी due date है, assessment year 21-22 के लिए normal assesses के case में, तो आपको 139-1 select करना है, अगर आप belated में चले गए हैं तो 139-4, अगर आप पहले से return बढ़ चुके हैं, रिवाइस कर रहे हैं तो 139-5, 119 दोस्तों तब applicable होता है, जब normal time limits खतम हो गई, return नहीं बढ़ सकते, आपने CIT से permission ली है, और उन्होंने आपको एक order से permit किया है, delayed return के लिए, कई बार हम defective return का notice आता है, 142-1 का notice आता है, या 148 का notice आता है, regular filing में ऐसे मौके नहीं आते, अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो इस point पर आपको click करना है, ये button जो आपको हलका सा greyish दिख रहा है, ये bluish में convert हो जाएगा, और फिर आपको इन से related information के मैं कौन से communication reference के संदर्व में अपनी return भर रहा हूं, बढ़ते हुए return के लिए आगे बढ़ना है, लेकिन प्राइम अफिसाई जो लोग timely अपनी return भर रहे हैं, या बिना किसी notice के return भर रहे हैं, वो या तो 139-1 सेलेक्ट करेंगे, या time limit निकलने के बाद 139-4 सेलेक्ट करेंगे, अब एक और important option सर जो आप से पूछा जा रहा है, कि are you opting for new tax regime, अगर आप नई slab rate का benefit लेना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर yes या no करना है, एक बात ध्यान रखिएगा सर, sell rate paid के लिए, या मैं कह सकता हूँ non-businessman के लिए, हर साल option है कि वो 115 BAC, यानि new slab rate का option ले, तो आपको compare करना है, अगर आपको लगता है मुझे new slab rate system के अंदर कम tax लगेगा, तो आप 115 BAC को select करते हुए यहाँ से आगे बढ़ेंगे. Once you move forward, फिर दोस्तों आप से bank details की information मागी जाएगी, जो department के पास already bank details हैं, और क्या वो validated हैं, यह बहुत important है दोस्तों, बहुत सी बार लोगों के refund अटक जाते हैं, कि उनकी bank की information department के पास validated नहीं है, validation का अलग process है, जो validated accounts हैं, वो यहाँ पर दिखेंगे, इन में से जो account आप refund के लिए select करना चाते हैं, आपको इधर click करना है, वो अपने आप blue color में convert हो जाएगा, आपको कोई नया bank account select करना है, आप add another bank account भी यहाँ पर जाकर के कर सकते हैं, finally, आपने जब यह सब information भर दी, अपने profile से related, आप confirm कर दीजे, आपका profile से related portion, अब अपने आप verified होकर के आगे बढ़ने की situation आएगी, अब दोस्तों आपको second portion में ले जा रहा हूं, जहाँ पर GTI से related information देनी है, क्योंकि return pre-filled है, तो आपके form 16 से department को अलड़ेडी, gross salary की information मिल चुकी है, अब हो सकता है, कि किसी परिस्तती में, किसी व्यक्ति के पास में, ऐसी salary income हो, जो दो employer से आ रही हो, पहली salary income जहाँ TGS कटा है, वो दिख रहा हो, दूसरी salary income नहीं दिख रही हो, तो वो salary income भी आपको जोडनी पड़ेगी, हाँ, जब आप DTI में जाएंगे, तो salary में, आपको salary exemption, अगर आप section 10 clause 14 में claim कर रहे हैं, इसके किसी clause में आप claim कर रहे हैं, तो वो information, जैसे ही आप yes बोलेंगे, कहाँ साब मैं exemption claim कर रहा हूं, 10.14.1 में, 10.14.2 में, yes बोलते हैं, आपको respective amount fill up करना पड़ेगा, आगे देखे, say for example, आप HRA का exemption claim कर रहे हैं, तो यहाँ पर 10.13 है, pre-filled information है, अगर आपके employer नहीं HRA exemption लिये हैं, तो वो pre-filled आनी चाहिए, लेकिन अगर employer ने HRA exemption नहीं दी, आप return में claim करना चाहते हैं, आप yes option claim करेंगे, वहाँ पर अपना HRA exemption जो आप डालना चाहते हूं डालेंगे, मेरा आपको suggestion है, जब भी आप HRA exemption claim कर रहे हैं, you please refer to the provision of 10.13, see how your HRA exemption amount could be claimed, और उतना amount जो eligible हो यहाँ पर डाले, कुछ लोग LTA का exemption claim करते हैं, जैसे पिछले साल LTA के लिए एक specific scheme भी आई थी, अगर आपके employer ने भी नहीं दिया, लेकिन आप eligible हैं, LTA exemption का amount डाले, कोई और exemption आप salary के against लेना चाहते हैं, तो यहाँ fill up करते हुए आप आगे बढ़ेंगे, आगे देखेंगे दोस्तों, जैसे मैंने आपको पहले बोला, कहचारे exemption जैसे ही आप yes select करेंगे, amount बढ़ना है, और ऐसे ही अगर आप LTA exemption select करेंगे, तो आपको yes करके amount fill up करके मांगेगा, अब मान लेते हैं, कि salary income आपकी अपने आप filled up आ गई, हलाकि जो data मैंने उठाया है, वहाँ पर मैं 00 data एक बार दिखा रहा हूँ, आप जैसे मैंने बोला कि दू employer हैं, तीन employer हैं, आप जोड़ना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर edit कर सकते हैं, ठीक है, say for example, मेरे दू employer थे, इस साल में एक से 3 लाग की salary आई, एक से 7.5 लाग की salary आई, तो 3 लाग वाले ने तो TDS काटा नहीं न, मुझे 26 AS में दिखा, तो अब मैं चाहता हूँ कि मैं उन employer को भी यहाँ जोड़ू, ताकि मेरी final liability सही से पेड़ो, तो यहाँ पर मैं edit करके information जोड़ूँगा, जोड़ने के साथ साथ दोस्तों मेरे को यहाँ पर gross salary की detail, ठीक है, एंड इसके साथ साथ exempt allowance, net salary, deductions, और income under the head salary, finally calculate हो करके आ जाएगी, अब मैं ले चलता हूँ आपको house property की details की ओर, कि अगर आपकी property house property है, single house property ही आपकी वाला ITR1 में select कर सकते हैं, यहाँ पर इन्हों ने बोला है कि we have pre-filled this value from 16 with reference to form 16, wherever applicable, you are required to provide the breakup in order to consider this amount, तो जो figure यहाँ पर ले लिया जाएगा, auto-filled ITR में वो तो आपके form 16 में employer ने जो दिया है वो ले ले लेंगे, मान लिजे आपने employer को कोई house property से related interest की detail दी नहीं, तो अब आपको खुच से जा करके add, edit, details of breakup, यहाँ पर जा करके आपको खुच से details देनी पड़ेगी, अब देखे, add house property जैसे ही आप करेंगे, तो आपको कहराएजी आपकी property self-occupied है, let out है या deem let out है, जब आप यह particular option, say for example self-occupied select करते हैं, तो, अब अगला option आ रहा है, कि आपने house property self-occupied ली, अब आपको deduction क्या मिलना, interest paid और payable on borrowed capital, ठीक है, और अगर कोई आपको पिछला बकाया area of rent आया है, उसका 30% deduction देके, 70% amount यहाँ पर आप income में offer करेंगे, इस प्रकार आपकी income chargeable under the head house property निकल करके आ जाएगी, मान लीजे for an example, आप कहते हैं नहीं जी मेरी property let out है, तो आपको यहाँ पर gross rent बताना है, कोई municipal taxes आपने pay कि यह वो बताएंगे, आपकी property की annual value, इसका 30% deduction automatically मिलेगा, interest paid on borrowed capital आप claim करेंगे, या payable भी है तो भी आप claim करेंगे, कोई area of rent आया है, तो वहाँ पर आप उसका 30% reduce करके 70% offer करेंगे, इस case में house property की income यह निकल जाएगी, अगर, यहाँ से मैं आगे ले चलूँ अब आपको, कि house property आपने fill up कर लिया, अब आप income from other source में, अगर आपके form 16 में dividend की information है, तो आपको यहाँ dividend income pre-filled दिख जाएगी, आप dividend income के against में, जैसे आप कहते हैं, जी मैंने dividend कमाने के लिए interest on borrowed capital दिया, तो आप कोई deduction लेना चाहें, ले ले, तो इस प्रकार other source की income में, आपको लगता है कि नीशाब मेरे तो और भी income है, तो आप यहाँ पर add another पर click करते हुए आगे बढ़ेंगे, अब dividend को एक चीज आपको ध्यान रगना है, कि dividend का सर advanced tax calculation जो होता है, वो respective dividend के receipt के बाद की advanced tax की due dates होगा, इसलिए यहाँ पर जो format है, वो आपसे dividend का classification मांग रहा है, कि हाँ आपका classification बताईए, अगर आपका self-assessment tax 10,000 या उससे ज़्यादा नहीं, तो ऐसी परिस्तिती में तो कोई फरक पड़ता नहीं, आप एक साथ भी information दिखा देंगे, तो आपको कोई नुफसान नहीं होने वाला, लेकिन जिनकी 10,000 या उससे ज़्यादा की tax liability आ रहे है self-assessment की, क्योंकि वहाँ पर 234B, 234C का interest calculate होगा, they are supposed to put up the figures of the dividend according to the respective dates as are given here. अब मान लीजिए जैसा मैंने पहले आपको बुला दोस्तों, के do you have interest income from saving bank account in India, आपने बुला जी येस, आप उसका ATTTB में deduction लेना चाहते हैं, पहले या amount fill up करिए, एक बात ध्यान रखिएगा दोस्तों, पिछले साल बहुत सारे लोगों को, ये campaign में notices आये, जिन्होंने saving bank के interest को ITR में नहीं offer किया, जबकि भारत सरकार के पास में सूचना थी, मैं आपको यहाँ पर एक advice देना चाहता हूं, कि saving bank के interest को return में offer करना मत बूलिए, आगे बढ़ता हूं, do you have interest income from deposit in bank, post office, cooperative, society, etc., yes, amount fill कर दीजे, अगर आपकी कोई family pension है, अ amount fill up करके आगे बढ़िए, interest from income tax refund, भारत सरकार कह रही है, अगर आपको income tax refund पर व्याज मिला है, वो भी आपकी other source किया है, उसको भी डाली, कोई और income अगर आपके पास वैसे कोई कहता जी मेरी tuition की income है, gift की income है, आप उसको डाली है, उसका description लिखे और इस प्रकार आप आगे बढ़ेंगे, तो दोस्तों तीन चीजों का combination, salary, house property और other source, आपकी gross total income मनेगा, ITR 1 के purposes से, अगर आपकी कोई और exempt income है, जैसे agriculture income, ठीक है, या कोई और exemption जो आपने claim करी हैं, तो आप उन exempt income की detail को यहाँ पर भरने के लिए libel है, exempt income जैसे ही आप select करेंगे, फिर वो आपको option देगा, आप उन option में से respective income के head को select करिए, उसकी detail फिलब करिए और आगे बढ़िए, अब तीसरे portion पर चल रहा हूँ दोस्तों, पहले part के, जिसमें आपको deductions की information देनी है, are you eligible to claim any deduction for donation paid, यानि ATG का deduction, अब ATG में क्या है सर, आपके deduction है 100% without any limit, 50% of contribution without any limit, and 100% deduction subject to 10% of GTI, तो वो information यहाँ पर आपको fill up करते हुए आगे बढ़ना पड़ेगा, इसी फिरकार से आपने कोई scientific research association को दिया, ATG में कोई direction आप claim कर रहे हैं, जैसे ही आप yes select करेंगे इन तीनों option में, तो आप से relevant details बढ़ने के लिए form करेगा, इसी फिरकार दोस्तों, अगर आप ATC में eligible हैं, क्योंकि जातर लोग ATC claim करते हैं, तो यहाँ पर आपको yes select करना है, respective amounts को आपको fill up करते हुए आगे चलना है, अगर आप ATC do, CCD, subsection to NPS contribution by employer ले रहे हैं, वहाँ आप यह select करके आगे बढ़ेंगे, अगर आपने ATD medical insurance premium पे किया, health insurance check-up के खर्चे किये, या किसी प्रकार से आपने senior citizen या non-senior citizen parents के लिए medical expenses किये हैं, या insurance premium दिया है, तो आप उनकी details यहाँ पर fill up करते हुए आगे बढ़ेंगे. और deduction में अगर मैं बात करूँ, तो ATE, education loan या कोई और deduction से, for example, कोई ATU किसी प्रकार की special disabilities related अगर deduction क्लेम करना चाहें, तो करते हुए आप आगे बढ़ेंगे. Finally, आपको format कहता है कि, okay, please verify your deductions, कि आप जो भी deductions क्लेम कर रहे हैं, उनको आप एक बार verify कर लिजे. एक और important चीज बताता हूं दोस्तों, अगर आप कहीं भी अटक रहे हैं इस form में, तो आपको बहुत सी बार top पर need help का option मिलेगा. आप इस need help के option को click करेंगे, तो आपको कुछ points वहाँ पर लिखे मिलेंगे, जो आपको guide करने के लिए यहाँ पर मौझूद होंगे, आप उनके through guidance ले सकते हैं, कि अच्छा मैं form सही तरीके से fill up कर रहा हूं, या मुझे कोई और information as per points ध्यान रखनी है, तो आप उन्हें ध्य TDS दिखेगा, ठीक है, अगर कोई TDS other than salary है, say interest other than interest on security, interest on security, brokerage etc., वो दिखेगा, ठीक है, अगर किसी और प्रकार का TDS कोई है, जो form 16C के through आ रहा है, वो दिखेगा, कोई TCS आप से collect हुआ है, तो हो आएगा, finally आप इसके बाद advanced tax and self-adjustment tax की information जो आपको pre-filled return में दिख रही है जैसा मैंने बोला, कि अगर आपको information नहीं दिख रही ही, तो आप advanced tax या self-adjustment tax की BSR code, serial number of challenge, date of deposit वगेरा fill up करते हुए आगे बढ़ सकते हैं Finally, जब आपने ये information दे दी, तो आपको बताएंगे क्योंके GTI आपकी ये है, deductions आपने इतने लिए, total income आपकी इतनी आई, tax payable इतना बनता है, rebate 87A में इतनी है, और final tax payable after rebate आपके लिए ये amount होगा अब जो final amount है, total tax and interest and fees payable, अगर आप time limit में return बरेंगे तो fees कुछ नहीं लगनी है Final total amount of tax, fees and interest यहाँ पर आपको जो return है, वो अपने आप format में दिख जाएगा अब आपने यहाँ तक आते आते दोस्तों मेरे साथ personal information फिल कर ली, GTI की data दे दिया, total deductions दे दिये, tax payable दे दिया और total tax liability वे आपके लिए यहाँ तक आते आते, final हो चुकी है अब अगर आपका कोई tax liability आएगा, तो हाला कि मेरे case में जो मैं example लेके चल रहा हूँ, zero है, मान लीजिए 10,000 है, तो आपको यहाँ पर 10,000 का amount लिखा मिलेगा आपको वो 10,000 का amount उसी समय फिल करना है, क्योंकि without self-assessment tax pay किये, return बरने की सला में नहीं देता यह अब आपको एक option दे रहा है कि आप चाहें, तो यहाँ पर अपनी return को print भी कर सकते हैं, download भी कर सकते हैं, पर ध्यान दीजिए, अभी return भरी नहीं है, अभी केवल format है, तो आप देख सकते हैं कि अच्छा मैंने जो चीज भरी है वो क्या है, अलग कि रुकिएगा, मैं इस आपकी यहाँ पर दिख जाएगी, अब आपको करना क्या है, अपनी return को submit करने की तयारी करनी है, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, अपना नाम, आपका पिताजी का नाम यहाँ पर दिख जाएगा, है ना, आपकी capacity self, ठीक है, और आपका pen number यहाँ पर दिखेगा, आपको आप आगे proceed करना है, जब आप proceed to preview करेंगे, तो इससे आपको एक return पूरी भरी हुई यहाँ पर दिख जाएगी, मैंने किवल उसका एक छोटा सा portion, initial portion रखा है, आप इस initial portion को देख रहे हैं, पूरी return आपको यहाँ पर दिखेगी, आप इसका print भी निकालना चाहेंगे, तो निकल जाएगा, download भी करना चाहें, निकल जाएगा, लेकिन अभी यह return पूरी नहीं हुई है, यानि भरी नहीं गई है, ध्यान रखेगा इस बात का आप लोग, जब आपने return देख ली, अब आप satisfied हैं, हाँ साब, यह return के format में जो मेरी information है, बिलकुल सही दिख रही है, तो अब आप proceed to validation की ओर आगे बढ़ेंगे, validation क्या है, आपने जो return बनाई है, अगर इसमें कुछ errors है, तो यह कहेगा, जी validation completed, two errors found, two errors found, तो आपको per error पर यह click करने का option देगा, और respective column पे ले जाएगा, किसाब आपने यह information गलत बरी है, यह नहीं fill up करिए, वो fill up कर दीजे, पर आपको fill up करते हुए, आगे बढ़ना है, माल लीजे, आपने वो, जो validation errors थी, वो दूर कर दी, तो देखिए, यहाँ आपको message दिया, कि आपकी validate return हो गई, confirm your return summary हो गई, ठीक है, अब आपको verify and submit करना है, तो verify and submit करने के लिए, आप validation करने के बाद में, proceed to verification करना है, यानि अ अब आप final moment पर आचुके हैं, जहाँ आप return बरने के लिए, बिलकुल सज्जे हैं, तयार हैं कि हाँसा अब मैं return बरने के लिए खड़ा हूँ, मेरी return accept करिए, जैसे ही आपने proceed for verification किया, तो आपको तीन option देगा, या तो अभी क्या भी e-verify कर दीजे, बाद में कर लिजेगा या ITR 5 sign करके बेच दीजेगा, यानि ITR 5 sign करने का option मौझूद है, तो इन तीनों में से जो भी option आप select करेंगे, उसके हिसाब से आपके ITR fill up हो जाएगी, तो दोस्तों मैं मानता हूँ, इस प्रकार से आपकी finally ITR 1 fill up होगी, At the end, my dear friends, I believe that yet it has been a quite long video, but naturally मैंने एक short में आपको ITR 1 कैसे बरनी है online, वो प्रक्रिया आपके सामने nut and shell रखने की कोशिश करी, आपके कोई queries होँ, तो आप लिखे, मैं उनका answer देने की कोशिश करूँगा, मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जैहें